जै मातारी दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत स्वागत है दोस्तों अगर आप किसी को अपने वश में करना चाहते हैं तो आज मैं आपको इतना आसान और सरलो पाए बताती हूँ जिससे आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं फिर चाहे वो आपका कोई दोस्त हो, प्रेमी हो या फिर कोई ऐसा इंसान हो जिसे आप बेहद महबत करते हों दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि यह उपाए बहुत ही शक्तिशाली है यह वशीकरण बहुत ही शक्तिशाली वशीकरण है इसे बाद में उतारा नहीं जा सकता तो इस विधी का प्रयोग आप सोच समझ कर ही कीजिएगा तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की विधी क्या है आज की विधी करने के लिए आपको सिर्फ चाहिए तीन लौंग के जोड़े जी हां आपको तीन लौंग के जोड़े लेने हैं और ध्यान रहे इनके उपर फूल बना हुआ हो, वो साबुत हो और इन तीन लौंग के जोड़े को अपने सर पे से clockwise घुमाना है इनको साथ बार आप clockwise घुमाकर इन तीन लौंग को अपने मूमे रख ले आखे बंद करके उस व्यक्ति का ध्यान करें जिसको आपको वश में करना है ध्यान इस बात का करना है कि जिस व्यक्ति को आप वश में करना चाहते हैं उस व्यक्ति का चहरा आपके मन में दिखने लगे और इसके बाद हमारे शास्त्री जी द्वारा सिध किया हुआ प्रचंड वशीकरण मंत्र का साथ बार उच्चारण करना है तो वो मंत्र है ओम त्रीम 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 एक बार दुबारा मैं आपको उस मंत्र के बारे में बताना चाहती हूँ जी हाँ आपको उस व्यक्ति को अपने मन में लाकर तीन बार बोलना है ओम त्रीम त्रीम यह मंत्र को आप साथ बार अपने मंत्र में उच्चारण करें और फिर उसके बाद उन तीन लॉंग के जोडों को चाए या फिर किसी अन्ने खाने की चीज में मिला कर किसी भी प्रकार से उस व्यक्ति को खिला दे जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं यकीन मानिए दोस्तों सिर्फ तीन घंटे के अंदर वो इनसान जिसे आप बे इंतहा मुहपत करते हैं वो आपके वश में हो जाएगा और आपकी सारी बाते मानने लगेगा यह विधी करते वक्त आपको ये बात का खास ध्यान रखना है इस विधी को करते वक्त आपको कोई देखी ना जैसे ही आप ये काम करेंगे वो इनसान आपके वश में हो जाएगा और आप से बात किये विना रह नहीं पाएगा तो दोस्तों ध्यान रहें अगर आप इस विधी को कर रही हैं तो इस विधी को करते वक्त किसी भी प्रकार की गलत मंचा अपने मन में ना लाएं क्योंकि कहा जाता है ना कि अगर गलत रादे से आप किसी कारे को करते हैं तो उसमें सफलता कभी नहीं मिल पाती तो आप स्क्रीन पर दिये गए नमरों पर कॉल करके हमसे अपनी परिशानी का इलाज भी करवा सकते हैं हमसे बात कर सकते हैं फिलहाल आप सभी से मैं इजाज़त लेना चाहूंगी लेकिन इस उम्मीद के साथ कि अगले एपिसोड में फिर से मुलाकात होगी और उसमें आपको एक नई वशीकरण विधी के बारे में आप बताओंगी तब तक के लिए मुझे दीजे इजाज़त जय मता दी